मुम्रा कौसा में संजे नगर के लोगो का है खयाल तोरंट पावर कमपणी है बिजली के बिलो में चंडाल मैं अफराहिम मीर आज का महानगर में आपका स्वागत है मुम्रा कौसा में संजे नगर शेतर के परीसर में MSEDCL की जगे बिजली आपुर्ती की टोरंट पावर नामक कमपणी ने 27 नवंबर 2020 को परीसर के घरों में लगे पुराने मीटर निकाल कर नए मीटर लगाए जो टोरंट पावर कमपणी के खुद के लाए हुए थे जिसके कारण परीसर के लोगों में काफी आकरोश पैदा हो गया स्थान ये लोगों की ये शिकायत है कि टोरंट पावर कमपणी के लाए हुए मीटर में बड़ी गड़बड़ी है ये कमपनी मीटर के नाम पर लोगों को लूट रही है लोगों से ज्यादा पैसा वसूल रही है कहीं कहीं ये मीटर स्लो चलता है कहीं कहीं ये मीटर फास्ट चलता है दो से तीन दिनों के अंदर सव से देड़ सो यूनिट रिडिंग आ रही है ऐसी शिकायतों के साथ संजे न लोग रहते हैं इनमें कई महिलाएं तो घर काम के लिए जाती हैं कई पुर्ष ठेले और रिक्षा चलाते हैं जिनसे उन लोग का रोजगार चलता है यानि के रोज कमाने और रोज खाने वाले लोग यहां शत्त प्रतिशत हा रहते हैं ऐसे में टोरंड पावर कमपणी की सवाल खड़े किये जन प्रतिनीदियों के सामने एक प्रकार से स्थानी लोगों ने अपनी गुहार लगाई और कहा कि हमें टोरंड पावर नामक कमपणी से छुटकारा दिलाईए हमें नियाय दिलाया जाए परन्तु सवाल यह उठता है कि इस नीजी टोरंड पावर नाम कमपणी से मुम्रा काउसा को कैसे मुक्ती मिलेगी क्या यह सत्ताधारी पार्टी मुम्रा वासियों को इस टोरंड पावर नामक कमपणी से छुटकारा दिलाएगी या फिर विपक्ष इससे मुक्ती दिलाएगा या फिर कोई सामाजीक संगठन इससे मुक्ती दिलाएगा अगर इन लोगों ने मुम्रा वासियों की शिकायतों पर ध्यान नहीं दिया, तो फिर मुम्रा की जनता को रास्ते पर उतरना ही पड़ेगा, क्योंकि कहीं और किसी के कार्याले में मुम्रा वासियों की शिकायतों को सुनने वाला कोई नहीं है, क्या आपका नाम है और किस ठरे की ٹोरेंट को लेकर आपकी श्कायद है, ये मीटर बदली होने का आप भी जो है, तोरेंट का आपने क्या ऐसा विवार देखा है जिसका विरोध आप कर रहे हैं? तो सब लोग जाम हुए तो सब लोग जमा होएं तो फिर में ओलो हुए। तो लोग क्या बहुते हैं? मैं मैं बहुता हो कहा है pride Plauman रींदमॉजर मैं मौलेगा पर इंदमीे तो मैं बॉलेगी तो मैं बोली ने क्या purchased आप लोगे जो बतन पानी का काम करने वाले कोई नहीं इता हिए इतने कम पगार में कमाने फाले लोगे इतना इतना बील आएगा तो कैसे भरेंगे अपने बच्चों का पेड बरेगे ये तुमारे पास भी आस ना उड़ाद है। छुम लोग तो हम लोग नोग से पैसा लेकि अपने जिर भर रहे हम का नहीं है हमको तो किसे को काम नहीं है किसे बच्चक कोई घर में बैटा हूआ है कोई क्या नहीं कर रह एruck तो इसके बारे हम को कौन कुछ हैं कार नहीं हम आगे तो यह कैसे चलेगा अभी जो करना यह काम चलेगा ऐसे ही चलेगा अजब मेटर रीडिंग को लेकर के आप लोगों को बहुत दिक्कते हैं और उसके ओपर आपका अपको अब्जेक्शन है क्या अपका? इतना भाड़ा घर के भरेंगे 6,000 भाड़ा भारों कि 4,000 लाइट के बिल बरेंगे वो लोग बोल रहे हैं कि आपको भर नहीं पड़ेगा अच्छा कैसा भी करो आपको हम लोग अपर पट्टी में रहने वादे कहां से भरेंगे अच्छा पहले जो भी लाता था और अब ये अधिन चारचर हजार आरा है चारचर हजार आरा कहां से भरेंगे एक लाइट एक पंखा बस एक फिरीज इससे ज़्यादा कुछ भी अपने घर में नहीं है ती वी कुछ भी नहीं है लेकिन इतना जादा हम लोग नहीं भर पाएंगे लिकोस एगी है कि टोरन वालों को हट कि टोरन को हटाना जी है अगा भी जिसके यहां पे अगर लाइटिंग जरूरत के लिए लग लगाते भी लोग जादा हम दी हमारे बस भी है मगर हम लोग जरूरत कुती ही तो ही चालू का थे किचन में जादे तो खॉल की बंद होती है बैदू में जादे तो पुरा रात क चालें चलाएंगे तो यह एक दिन का अवरेंच बता रहे हैं तो यह एक दिन का दो पॉसिभली तो यह जंग दिन का मता रहे हैं जेंग कि जरू के इंग छांटा चलती हूंगा जJack कई ने इक शी डार में पर्फ रहाएं अंग दर्फ लियां hype यहां थायं वाध कर आपका पत्र विवार की अ पर लेटर दीजिए फिर उसके बाद आपको जो करना है मुर्चा निकालना है क्या करना है उसके बाद का प्रोसेस आप कीजिए तो यह पर यह सबसे पहला तो तो टोरेंट ने जूड बोलकर हमें यह पर फसाया गया पूरी तरह आच्छा कि यह पर जो मीटर है वो पूरा न मीटर है अगर मीटर फॉल्ट रहता है तो ही मीटर चेंज होता है तो बिना फॉल्ट का मीटर आप कैसा नया लगा सकते आपने मीटर लगा दिया नया अभी कोई घर में कमाने वाला है तो उस वो भाड़ा बरेगा या लाइट का बिल पाच आजार आएगा या दस आजार वो भरेगा, क्या घर चलाएगा, क्या करेगा, उसका बच्चे का फ्यूचर क्या होएगा इदर, मुम्रा में रहने का, क्या नहीं रहने का, क्या मुम्रा को और गरित बनाने का है, क्या है ये तुम्हारा, मेरको तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आम जनता भी पूरी लिए परिशानी का हल क्या है हल जल से जल निकालो कियो एक हो कर सब लोग मुरचा निकाली है इनके खिलाप अगर आज चुप बेटेंगे तो आने वाले वड़ेंगे यह तोरेंट हमें कंगाल करकर पुरा गरीब करकर चले जाएगी तरण होना ही थीक है, अभी आप लोगों मैं से कुछ महिलाएं जो है, रिधिंग को लेकर के कुछ एना चाह रही ही, फ क्या कहना है अपका? रिधिंग मतलब आप भी नया मीटर लगए, उनलोग ने 27 तारिख को, 27 तारी को नया मीटर लगाने के बावजूद मेरी 36 रेडिंग गीरी है 5 डिसमबर को बिना बता है उनलों में 3 बजे मेरा नया मीटर निकालके फिर दुसरा मीटर लगाए और उसी में वही मीटर में 86 रेडिंग दाले सीधा 50 यूनिट आगे बढ़ा दी हम लोग वन रूम किचन में रहते हैं है दो फैन है एक ट्यूब दो ट्यूब है अब दो ट्यूब में और एक राथ में सीधा आठ यूनिट बढ़ा दी अब क्या करना और मैं अब एक कस्टम उटर फोन कर रही हूँ यहां पर करने जाँ है तो फिर बोलते हैं बोलो उसी लोग आएंगग कर तो बोले हम लोग 50 यूनिट आपको माइनस करके देंगे लेकिन आपका प्रिवियस रिडिंग रहेगा अब 27 तारीक को इन लोग नहीं निकाले उससे पहले जो रिडिंग लिए जो कुराना मीटर था उसकी रिडिंग लिए उसकी रिडिंग का भी बिल आ चुका है अब बोल सब्सक्राइब करते हैं जिस दिन तुम लोग को जरूत पढ़ती है तो हाथ जोडने आते हैं अभी तुम लोग कॉर्ण क्यूब भड़ बिठाया आवी किता भी अपीप्दर बिल उना अगर शोग ना इमंगता ना इधर हमारे इधर हमारी इधर कुछ करो हां अव्टरोग आना चेह जिए सब आना चेह पहला कैसा मुम्रा अभी बेरर जर्वी इस देवा हाँ दो घंताभी पानी ने लिता है क्षिए जोगा आके जाए कुछ बरख नियर मीरा कॉम ख़ंगए लो अड़ाम अच्विद्व इसालाइए नहीं बोट सी महिलाँ ने पटाया वह बहन ने भी बताया कि उन्होंने सर्वे Tradis शिकायट के बात जो है जो है जो है जो है टेकिंग की तो उनने आप लोगों को आपका सीधा कहना यह है जो आपका फ्रीज है वो पुराना हो गया है वो बतली किजिये आपका आदमी बिल नहीं भर सकता तो आदमी बतली किजिये सर 550 gladi अब gün是 अच्छाव अच्छा छेजेगे हट्रे मानना इनको क्या करना हणों परेशyg भूलका हम इसमल ₹ हमारे मेठ्य क्या दो पूरे मामले बयाब मैं लक फिंग नहीं करना कि दो यह तो मैंने पहला है बुछा हैं मैं अदल भागानिगा जाहना को जाए द सोटे बच्चेह का इस वी बीवार खे लोगने तो अनलोक ने क्या वले हागा एग डबा नहीं लगा दे अबर्श रुपाली और साफभूटे अगर थे अगर्ट रहें वाड़ दो दोटाने दे रहें तो नगर्शेयों का फोन आया वास वान के लिए भीजिए घरावाल लगाने बोले जब शुरू में," आवाड था» हम लोग तो रजी नहीं थे वाड देने के लिए उसके बास आमगे आवाड को वाड या उसमे बहुत अच्छ तिया उसके आगे फिर हमने वाड दिये उसके आगे पिर हम नी दिये और आज हमको खटे में अच्छ दालरा kangra तो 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 नहीं आने वाला था वगर जंदा ने तेरे को खड़ा कि फिर आज जंदा के साथ ना इंसाफ ही क्यों अभी आप बताओ ये ना इंसाफ ही कर रहा हो आज सब ये गलाद कर रहे उनके कारण हमारा इंसाफ जाना चीए ये थी तोरंड पावर नामक कमपणी के जबरन मीटर बदली किये जाने पर स्थान्य लोगों के आकरोश पर जानकारी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए आज का महानगर हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाईए